HT की पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि प्रोडक्ट की चार्जेस क्या लगती है जब भी हम प्रोडक्ट लिस्ट करते हैं, उसका शिपिंग चार्जेस क्या होता है, ट्रांजैक्शन चार्जेस क्या होता है और पेमेंट हमको कैसे मिलती है, ये सारी चीज़ें हमने पिछली वीडियो में बताया था। इस वीडियो में आपको बताऊंगा डॉक्यूमेंट कौन कौन सा लगता है, हम अकाउंट खोल के प्रैक्टिकली देखेंगे, प्रोडक्ट अपलोड करके सब चीज़ करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ठीक है, तो अकाउंट कैसे खोलते हैं उसके लिए ये वीडियो को देखो और चलो अकाउंट खोल के आपको दिखाता हूँ। सो आगे हम हमारे वेबसाइट में सबसे पहले क्या करना है, वेबसाइट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके सबसे नीचे जाना है सेल्स टू ST करने के बाद सिंपली ऐसा डैशबोर्ड खुलेगा, डैशबोर्ड तो नहीं बोलते, वेबसाइट खुलेगा। गेट स्टार्ट में क्लिक करना और उसके बाद सिंपली यहाँ से लॉगिन कर लेना। तो मैं लॉगिन के लिए सिंपली जीमेल से करता हूँ ताकि पासवर्ड वगैरह ना बनाना पड़े मुझे दोबारा। तो ये लॉगिन हो चुका है, एक मिनट, <clears throat> okay login हो गया। सो सिंपली ऐसा आपको सिंपली ऐसे ही दिखेगा और सीधा गेट स्टार्ट में क्लिक करना है। ठीक है, एक बार क्लिक किए तो ऐसा दिखेगा welcome DG और we are excited सारी चीज़ें। तो let's do this करना है। और यहाँ पे बहुत सर्वे के हिसाब से पूछता है, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं, तो आपको सिलेक्ट करना है तो कर लेना, अगर नहीं करना है तो सिंपली आप स्किप कर सकते हो। ठीक है, तो एक बार मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और नेक्स्ट। ओके, सो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये आपको सिखाएगा कैसे आपको अपना ब्रांडिंग करना है, प्रोडक्ट कैसे चूज़ कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे सिखाता है। तो आप अगर नए हो तो सीख लेना, अगर नहीं हो नए तो सिंपली नेक्स्ट कर देना। तो मैं नेक्स्ट कर देता हूँ और यह सिंपली अब हमारा शॉप स्टार्ट हो जाएगा, स्टार्ट your shop. ठीक है, क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिंपली आपको डिटेल डालना है। मैं यहाँ पे डाल दूंगा इंग्लिश और इंडिया और इंडियन रुपीज़ करके सिंपली मैं नेक्स्ट कर दूंगा। ठीक है, इसको साइड करता हूँ मैं। ओके, सो नेक्स्ट कर दिया। अब यहाँ पे शॉप का नाम पूछ रहा है। ठीक है, आपको शॉप का नाम रखना है, यूज़र नेम रखना है, कुछ ऐसा रखना कि जो यूनिक हो। जैसे डिजी प्रोडक्ट रखा तो ये नाम पहले से किसी ने टेकन किया है तो ये नाम मैं रखा हूँ डिजी बाय प्रकाश, है ना। तो उसके बाद सिंपली हम यहाँ से सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। तो कुछ ग्लिच आ गया था, दोबारा मैं यहाँ से करता हूँ India and then next. Okay, हो गया। अब सिंपली यहाँ से नेक्स्ट करेंगे और ये बन गया। अब यहाँ पे देखो जीएसटी वगैरह का पूछेगा। ठीक है, इंडिविजुअल करोगे तो जीएसटी नहीं लगेगा, अगर बिजनेस करोगे तो डेफिनेटली जीएसटी लगना है। तो इंडिविजुअल करना, आगे बढ़ना और यहाँ पे लिख देना कंट्री इंडिया। ठीक है, कंट्री यहाँ पे कर दो, इंडिया का है भैया, इंडिया। ओके, इंडिया, यहाँ पे अपना नाम आप लिख देना, मैं लिख देता हूँ प्रकाश दास। ओ नीचे लास्ट नेम डालना है दास, डेट ऑफ बर्थ डाल देना और सब सही सही डालना, ठीक है, गलत मत डालना। मंथ डाल देते हैं अपन फरवरी, ईयर डाल देते हैं 1997। ओके, अब यहाँ पे देखो पैन कार्ड वगैरह मांगेगा आपको, यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर देना है। यहाँ पे नेशनलिटी मैं इंडिया कर देता हूँ और उसके बाद पैन कार्ड <clears throat> और पूरा डिटेल मांगेगा, तो ये सारी चीज़ मैं भी भरूंगा, तो ये चीज़ें मैं शो नहीं करवा रहा हूँ। ठीक है, तो इसलिए इसको मैं रिकॉर्डिंग ऑफ करके फिर अपना पैन कार्ड और सब कुछ डाला हूँ। अब यहाँ पे बैंक का अकाउंट डालना है, IFSC code और बैंक अकाउंट, और नीचे पे डालना है पेपल का अकाउंट खोलना है। ठीक है, पिछली वीडियो पे पेपल के बारे में मैंने बताया था, तो मैं अपना पेपल का अकाउंट यहाँ पे डाल देता हूँ। जो भी आपका पैसा मिलेगा ना, जो भी आप कमाई करोगे ना, वो आपके पेपल अकाउंट में डाला जाएगा और वहाँ से आपके बैंक अकाउंट में आएगा।
ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपना पेपल का अकाउंट डाल देता हूँ, thoughtbasic@gmail.com, save. और यहाँ पे बैंक की डिटेल डालना है तो वो भी मैं हाइड कर दिया हूँ, ठीक है। अब देखो बैंक की डिटेल के बिना आगे नहीं बढ़ पाओगे, तो बैंक का डिटेल डालना है, उसको मैंने हाइड कर दिया और हम आगे बढ़ गए, ठीक है। तो उसके बाद इधर पे पूछेगा आपको डालना है अपना UPI ID यहाँ पे, ठीक है। बिना UPI ID के अगर देंगे तो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। और यहाँ पे अगर GST देना है, ऑप्शनल है, तो आप दे सकते हो, ठीक है। और यहाँ से जैसे मैं सेव करूँगा तो नहीं होगा, आपको UPI number यहाँ पे देना ही पड़ेगा। तो सिंपली यहाँ पे मैं अपना UPI number डाल देता हूँ, @YBL। Okay, सो एक बार इसको वेरीफाई कर लेते हैं अपन, ठीक है, वेरीफाई है। और सिंपली सेव एंड कंटिन्यू करेंगे यहाँ से, तो हमारा ये पूरा प्रोसेस हो गया, ठीक है। अब एक OTP आएगा नंबर पे, तो मैं सिंपली अपना नंबर यहाँ पे टेक्स्ट कर देता हूँ और यहाँ पे 91 कर देता हूँ, जो कि हमारा इंडिया कोड नंबर है। और हम अब वेट करेंगे OTP के लिए। तो OTP आ चुका है, तो OTP यहाँ पे डाल देता हूँ मैं 455459। ओके, सो हो गया, हमारा अकाउंट खुल गया। ये कुछ बैकअप नंबर मिलेगा, तो इसको आपको सेव कर लेना है, ठीक है। बाद में जब भी पासवर्ड अगर आप भूल जाते हो ना तो ये काम आएगा, है ना। तो इसको मैं सेव कर देता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लिया और सिंपली हम कंटिन्यू कर देंगे। और अब आ गया मेन पेज, अब हम करेंगे लिस्टिंग, ठीक है। तो लिस्टिंग में क्लिक किए, अब हम एक इमेज ले लेते हैं शूज़ का, और शूज़ का इमेज हम ले लिए, इसको हम यहाँ पे एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एडिट के लिए हम सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे, अब देखो जूम आउट जूम इन कर सकते हैं, ठीक है। हम कर दिए सेव, और आपको अगर डालना है वीडियोस वगैरह वो भी आप डाल सकते हो। यहाँ पे टाइटल डाल देना है जो भी शूज़ होगा। तो सिंपली मैं ये सारी चीज़ें अब मैं एग्जाम्पल के तौर पे कुछ भी डाल रहा हूँ, ठीक है। तो आप अपना जो भी प्रोडक्ट है उस हिसाब से डालना। यहाँ पे कैटेगरी डाल देता हूँ मैं मेंस शूज़, ओके। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ गए, ऑटोमेटिकली नीचे कीवर्ड भी बन गया। और इसको हम क्या करेंगे, इसको छोड़ देते हैं। और यहाँ देखो नीचे कैटेगरी बन गया, ठीक है। प्राइमरी कलर कौन सा है, शूज़ का कलर मैं डाल देता हूँ वाइट, और सेकेंडरी कलर हम छोड़ देते हैं, ठीक है। साइज़ देना पड़ेगा तो साइज़ हम दे देते हैं रैंडमली। और यहाँ पे ओकेशन वगैरह डाल सकते हो आप, जिससे सर्च करने वाला आराम से सर्च करके ढूंढ सकता है। और यहाँ पे भी मैं छोड़ देता हूँ इसको भी। और ये सारी चीज़ें मैं ऑटोकल फीचर, तो ये चीज़ें एक बार आप पढ़ लेना, जब भी आप लिस्टिंग करोगे ये सारी चीज़ें पढ़ लेना। अब डिस्क्रिप्शन डालना है तो सिंपली मैं डिस्क्रिप्शन डाल देता हूँ यहाँ पे, है ना। बस आपको दिखा रहा हूँ कौन कौन सा फीचर है, ठीक है। मैं एग्जैक्टली वो सारी चीज़ें नहीं डाल रहा हूँ। और यहाँ पे टैक्स वगैरह आपको डालना है डाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे डालना है प्राइस, तो मैं डाल देता हूँ 1600 रुपये। ये इंडिया के लिए 1600 और नीचे फॉरेन में जो इंडिया के बाहर वालों को कितना दिखेगा, ठीक है। तो वो मैंने 1500 किया, बट मुझे लगता है ये इतना ठीक है, इसको मैं 3000 कर देता हूँ, ठीक है। इंडिया के बाहर सबको 3000 दिखेगा और जो इंडिया में है उनको 1600 रुपये दिखेगा, 1599 रुपये। क्वान्टिटी कितना क्वान्टिटी अपने पास पड़ा हुआ है तो 10, ठीक है, SKU मैं छोड़ दूंगा। और यहाँ पे देखो लिखा हुआ है पर लिस्टिंग का 0.20 पैसा आपको देना पड़ेगा, ठीक है, जो कि 16 रुपये होता है। पिछली वीडियो में मैंने बताया था, वो वीडियो देख लेना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो इधर पे हम नीचे करते हैं, अब इसको भी हम छोड़ देंगे। और ये देखो ये इंडिया का है कि इंडिया में आपका जो प्रोडक्ट है वो कहाँ पड़ा हुआ है, ठीक है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है। तो आपको यहाँ पे सिंपली डाल देना कि प्रोडक्ट कहाँ से निकलना है, तो मैं डाल देता हूँ अपना जो भी रहेगा 492015। ओके, प्रोडक्ट यहाँ से निकलेगा। प्रोसेसिंग टाइम कितना दिन लगेगा डिलीवरी होने में, तो 5 से 7 दिन कर दिया। और इंडिया के अंदर मैं कौन सा शिपिंग पार्टनर यूज़ करता हूँ, तो सिंपली मैं अदर्स लिख देता हूँ अभी इसमें, ठीक है। ये भी डिलीवरी टाइमिंग पूछ रहा है तो मैं 7 दिन डाल देता हूँ, 7 to 7 डाल दिया। डिलीवरी का जो है वो फ्री डिलीवरी रखते हैं। और अगर हम इंडिया के बाहर बेचेंगे, मतलब इंडिया के बाहर बेचते हैं तो कितना दिन लगेगा वो आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। और कौन सा पार्टनर यूज़ करोगे, तो मैं फेडेक्स कर देता हूँ, है ना। यहाँ पे जैसे इंडिया का है पूरा और इंडिया के बाहर बेचोगे तो यहाँ पर डालना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान। अब यहाँ पे देखो आपको ये सारी डिटेल डालना ही पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे हम सेव करेंगे तो ये सेव नहीं होगा, ऊपर आपको डिटेल डालना ही है, है ना, कि कितना वेट है और कितनी लंबाई चौड़ाई है, सारी चीज़ें डालना है। तो मैं नॉर्मली वेट डाल देता हूँ 0.05 kg, ठीक है। सब मैं एग्जांपल के लिए डाल रहा हूँ, बट जब भी आप कोई प्रोडक्ट डालोगे उसका वेट आप देख लेना, उसका साइज़ देख के उसे आपसे डालना, ठीक है। तो ये अच्छे ग्राहक आपको मिल पाएंगे और रिटर्न नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें हो गई। एक इशू यहाँ पे दिखा रहा है तो हम देखेंगे, हमने इसको नहीं भरा था तो हम इसको एक बार भर देते हैं कब का ये प्रोडक्ट बना हुआ है। हो गया कंप्लीट, एकदम सिंपली हम कर देंगे save and continue, save and continue, और हमारा जो प्रोडक्ट है वो लिस्टिंग हो जाएगा। अब देखो प्रोडक्ट लिस्टिंग हो गया 3000 रुपये में, 1500 रुपये इंडिया वालों को दिखेगा, 3000 रुपये इंडिया के बाहर वालों को। तो ऐसे ऐड मोर करके आप और भी लिस्ट कर सकते हो।
तो दोस्तों यहाँ पे हमने देख लिया अकाउंट कैसे खुले, अब प्रोडक्ट हम कैसे लिस्ट करें और लिस्ट करने के चार्जेस क्या होते हैं, ट्रांजैक्शन फीस क्या होता है और इंटरनेशनल प्रोडक्ट हम बेचेंगे तो उसका डिलीवरी चार्जेस क्या होता है, वो सारी चीज़ें मैंने बाजू की वीडियो में बताया है। और साथ ही साथ कुछ इंडियन सेलर्स के बारे में भी बताया है, तो उसके लिए आप ये बाजू वाली वीडियो देख लो।